हेलो फ्रेंड्स मैं आपके लिए बेवी फ्रॉक लेकर आई हूं बेवी फ्रॉक बनाने के लिए मैंने बज़ूई फैबरिक लिए है यदि आप फ्रेस फैबरिक मैंसे बनाए तो एक मीटर फैबरिक लगेगी फैबरिक को फोल लेर में फोल करेंगे फोल करने के बाद लेनी है टॉप मैं 9 इंच की तयार करूँगी तो लेंध में 10 इंच ले रही हूं 10 इंच पे मार्क करेंगे और लाइन ड्रो करेंगे यह बेवी फिरोक में 6-7 साल के बेवी के लिए बना रही हूं और यहां से हम फैबरी को कट करेंगे तो टॉप के लिए मैंने फैबरी को किया है बंसाइट की तरफ इंची टेप रखेंगे और सोल्डर में यहां पे 5 इंच ले रही हूं 5 इंच पे मार्क करेंगे आर्म हॉल्स की लेंध हम सोल्डर के अकॉर्डिंग रखते हैं तो सोल्डर में ने 5 इंच लिए तो आर्म होल्स की लेंध 5.5 इंच रखेंगे के लिए एड़े हैं दूसरा मार्क seven inch पर करेंगे बेवी ड्रेस में कमर की ड्राफ्टिंग हम चोड़ाई के अकोड़िंग करते हैं चोड़ाई हमने six inch रखी है तो हम हाफ इंच इंच फैबरीक कम रखेंगे कमरे में तो हैं हम साधे पांच इंच पर मार्क करेंगे और एक इंच फैबरिक मार्जन के लिए एड करेंगे और फिर हमें इस तरह से लाइन ड्रो करनी है arm holes की drafting हम 1 inch पर करेंगे तो इस तरह से आप गोलाई करें फिर इस line से half inch की दूरी पर दूसी line डिरो करें ये front arm holes की drafting होगी one side की तरफ inchी tape रखेंगे गले की चोड़ाई हम 3 inch रखेंगे length हम 1,5 inch रखेंगे back गले की ऐसे हमें box बनाना है half inch पर गोलाई करने है फ्रेंट गले की लेंथ हम रखेंगे टू इंच, टू इंच तक हमें ऐसे लाइन ड्रो करनी है, फिर बॉक्स बनाना है, हाफ इंच पर गोल आइकन नी है, इंच पर इंच, पर बॉक्स बनाना है, फ्रेंट गले की कटिंग करनी है, टॉप पीस की कटिंग हमारी कमप्रीच हो गई है, एक वाल मैं आपको रखके दिखा रही हूँ, और यह फ्रोक मैं फ्रिल वाला बना रही हूँ, जो बची हुई फैबरिक है, हमारी कुर्टी से बची हुई थी यह, और यह स्टेप की जो लेंद है, वो मैंने आठ इंच ली है, एट इंच, और स्टेप सिलके तयार 7 इंच की होगी, तो हम 3 स्टेप कट करेंगे, बटम पाट वाली स्टेप की चोड़ाई हमने 26 इंच ली है, 26 इंच की हमने 2 स्टेप ली है, लेंद 8 इंच है, इसलिए तयार 7 इंच की होगी, दूसरी स्टेप की चोड़ाई हमने 22 इंच ली है, तो यह भी 2 स्टेप है, और तीसरी स्टेप की चोड़ाई हमने 17 इंच ली है, यह भी 2 स्टेप है, और ऐसे ही यह तीनो स्टेप 7 इंच की तयार होगी, तो बटम जो स्क प्ट पीस रहेगा वहारा 21 इंच का होगा और टॉप हम 9 इंच की तयार करेंगे तो यह जो हमारी फ्रॉक है है में शरोट हमारा 30 इंच का त्यार होगा यहां पर हमें टॉप पीस लेसा नहें टॉप कर गले को बना ले सिंपल गला है सिंपल गली की वीडियो चैनल पर अपलोड है यहां पर मैंने एक गला बना लिया है टॉप पीस को हम सीधा रखेंगे अब हमें 17 इंच वाली स्टैप लेनी है से उल्टी तरफ से रखना है और इसमें हमें छोटी-छोटी प्लेट्स होनी है ऐसे आप पूरे पीस में ये प्लेट्स बनी है इस पीस को हम सीधा करेंगे फिर हमें दूसी स्टैप लेनी है 22 इंच वाली और उस स्टैप को हमें ऐसे उल्टी तरफ से रखना है और इसमें भी हमें छोटी-छोटी प्लेट्स बननी है तो यहां पर हम इसमें भी छोटी-छोटी प्लेट्स बननी है तो यहां पर ह एड़ करनी है अब हमें तीसरी स्टेप को भी आप ऐसे ही एड़ करने तो यहां पर मैंने तीनों स्टेप एड़ करनी है तो तीनों स्टेप हमने एड़ करनी है से मैं से अब बैक पीस में भी यह स्टेप एड़ करना है तो यहां पर मैंने बैक पीस में भी यह स्टेप रखेंगे दूसरे पीस को हमें उल्टी तरफ से रखना है त ए सब्सक्राइब